जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिंह और आप मेरा ये यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Dadda Ki Khari Khari. तो हुआ साहब यूं कि एक पुलिसमैन था, उसने मोहल्ले की एक लौंडिया सेट कर ली। तो उस लौंडिया से बोला, मैं ना तेरे को चाट खिलाऊंगा एक दिन। तो लौंडिया बोली ठीक है जी। अगले दिन बोला, मैं ना तेरे को सोन पापड़ी खिलाऊंगा। वो कहती ठीक है। कहते ना मैं ना तेरे को सलीम की बिरयानी खिलाऊंगा। वो बोली ठीक है। कहते मैं तेरे को दही भल्ले खिलाऊंगा। वो बोली ठीक है। कहते ना मैंने नहीं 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 मैं तेरे को अग्रवाल मिष्ठान भंडार की रसमलाई खिलाऊंगा, उनकी रसमलाई बहुत अच्छी है। वो बोली ठीक है। कहते तूने कभी फालसे खाए हैं? फालसे बड़े टेस्टी होते हैं। कहते हाँ फालसे खट्टे खट्टे होते हैं। कहते मैं ना तेरे को एक दिन फालसे खिलाऊंगा। वो कहती ठीक है। कहती, कहता है एक दिन मैं ना तेरे को गंडेरिया खिलाऊं। गंडेरिया जानती है? गंडेरिया क्या होती है? कहती क्या? कहते वो गन्ने के ना पीसेस काट के और वो बर्फ पे रख देते हैं, उनको गंडेरिया कहते हैं। मैं तेरे को ना एक दिन गंडेरिया खिलाऊंगा। वो बोली ठीक है। तो ना इस तरह वो पुलिसमैन अब था, पुलिस वाला था ना, तो उसके मोहल्ले में जितने ठे-, ठेले लगते थे और जितनी भी दुकानें थीं सबका नाम लेता था। तो वो जो उसकी गर्लफ्रेंड थी वो बहुत दिनों तक तो ये उसकी लंतरानी सुनती रही, सुनती रही, सुनती रही। फिर उसने कहा कि ओए एक बार जरा पीछे मुड़। वो पीछे मुड़ा तो उसने एक लात दी पीछे, बोले, भाग साले, भगा दिया। फिर वो लौंडिया किसी दूसरे से सेट हो गई, सेट हो गई साहब। तो वो पहले दिन ही, ये ले मैं तेरे लिए ना चाट लाया हूं। वो उसने दोना खोला, क्या बढ़िया चाट। अगले दिन कहता फिर मिलेंगे ना? हाँ मिलेंगे। अगले दिन फिर मिले वो, बोला आज मैं तेरे लिए समोसे लाया हूँ, बहुत टेस्टी है, देसी घी के हैं। उसने उसको अगले दिन समोसे खिलाए। फिर अगले दिन आया, अगले दिन दही भल्ले लेके आया। फिर अगले दिन आया पुलिस वाला, वो उसके लिए रसमलाई लेके आया। फिर अगले दिन आया, किसी दिन फालसे ले आओ है, किसी दिन गंडेरिया ले आओ है। गर्लफ्रेंड बड़ी खुश। तो वो जो पहला वाला पुलिस वाला था ना, वो कोने में ना ऐसे खड़ा खड़ा ताड़ता रहता था, ऐसे करके। बोला देख सारी आइटम वो ही ला रहा जो मैंने कही थी, देख आज ये गंडेरिया ले आया, मैंने कही थी इस तक गंडेरिया खिलाऊंगा, देख आज फालसे ले आया, देख रही आज रसमलाई ले आया, सारी चीज मन्ने बताई थी। तो साहब बात यह ना, यही हाल हमारे अखिलेश जी का है। पब्लिक से वादा करते रहे कि आज मैं ये कर दूंगा, आज तो मैं जी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बना दूंगा, अब मैं तुम्हारा कॉरिडोर बना दूंगा, मैं तो तीन महीने में ही राम मंदिर बना देता, मेरे तो सपने में कृष्ण जी आते हैं, विश्वनाथ कॉरिडोर तो मन ने ही प्लान कराया था। सिर्फ प्लान ही कराया था जी, आपने बनाया कुछ नहीं। आपने को तो मैं तीन सौ यूनिट बिजली फ्री दूंगा। ओ भाई, तेरे राज में चार घंटा बिजली आती थी। हमारे गांव में फैन वॉज अ लग्जरी। हाँ जी, जो लोग यूपी से बाहर रहते हैं ना, उनकी बता रहा हूँ, उन, वो लोग, उन लोगों को बता रहा हूँ। अखिलेश के शासन में पंखा चला लेना एक बहुत बड़ी लग्जरी थी। वो क्यों? लाइट आती थी जी छह घंटे, तो अब ले दे के एक, एक मिडिल क्लास आदमी बहुत करेगा तो एक इन्वर्टर रख लेगा। उस इन्वर्टर में सबको यह चिंता रहती थी कि शाम को रोशनी, बल्ब तो जला लेंगे, इसलिए दिन में कोई पंखा चलाने की सोच नहीं पाता था कि यार एक इन्वर्टर, अच्छा वो इन्वर्टर भी, भाई इन्वर्टर तो तब काम करेगा ना जब चार्ज होगा। सिर्फ चार या छह घंटे बिजली आएगी तो इन्वर्टर चार्ज कैसे होगा? बिजली भी आती तो एक सौ चालीस वोल्ट आती थी, इन्वर्टर बैटरी चार्ज ही नहीं होती थी। तो अखिलेश जी आपके शासन में a fan was a luxury, और आप जनता को ना सिर्फ वादे करते रह गए। और मुझे याद है जब से Yogi Ji आए हैं ना, अट्ठारह घंटे बिजली आती है यूपी में। हमारे गांव में अट्ठारह घंटे बिजली आती है। पहले ये बिजली सिर्फ या तो सैफई में आती थी, या आजमगढ़ में आती थी, या मैनपुरी में आती थी। मुझे याद है योगी modi Ji के आने से पहले बनारस शहर में बारह घंटे का कट लगता था, बारह बारह घंटे का कट वाराणसी सिटी में। आज गांव में अट्ठारह घंटे बिजली आती है। तो सब वादा वो करो जो निभा सको, पहली बात। दूसरी बात, आप पब्लिक से सिर्फ वादे करते रह गए, Yogi Ji ने वो सारे वादे, हाँ आपने वादे जरूर किए होंगे, पर Yogi Ji ने सब वो वादे पूरे किए हैं। इसलिए सत्ता सुंदरी ने ना आपको बोला बेटा पीछे मुड़, और आपके दी पिछवाड़े पर एक लात, और वो अब परमानेंट Yogi Ji से सेट हो गई है। अखिलेश जी कुछ ना होगा बाईस में, अब कोशिश करो सत्ताईस में, समझे? Thank you very much.